नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अगस्त 2023 के 200 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न को डिस्कस करेंगे जो आपके आगे आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। ये जो 200 प्रश्न है सारे के सारे प्रश्न आपके वन लाइनर है और ये सारे प्रश्न आपके स्पीडी के बुक से लिया गया है। तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इसका पीडीएफ के Telegram group join कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। और आपको बता दें कि अपने चैनल पर पिछले दो साल का स्पीडी का मंथ बाय मंथ करके करंट अफेयर को अपलोड किया गया है, जो उसे देखना चाहते हैं जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं पहला पॉइंट। 30 जुलाई 2023 को संपन्न I double S F junior विश्व चैंपियनशिप 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो चीन देश शीर्ष पर रहता है। I double S F इसका full form international shooting sport federation इसका फुल फॉर्म होता है। 31 जुलाई 2023 को जारी आंकड़े के अनुसार लापता महिलाओं की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो महाराष्ट्र राज्य आपके शीर्ष पर रहता है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो आंकड़ा है 2021 का है। 2021 में जो है छप्पन हज़ार चार सौ अंठानवे महिलाएं जो है महाराष्ट्र से लापता हुई थी, जबकि इस आंकड़ा को जारी किया गया है 31 जुलाई 2023 को। जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो मैसूर में आयोजित हुआ है। 31 जुलाई 2023 को आई रिपोर्ट के अनुसार भारत में बाघों की आबादी कितने प्रतिशत के दर से बढ़ रही है? तो भारत में जो बाघ की आबादी है 6.1% से बढ़ रही है। यहाँ पर ध्यान से याद रखिएगा कि 2018 में भारत में कितने बाघ थे? तो उनतीस सौ सड़सठ बाघ थे, जबकि 2022 में भारत में इकतीस सौ सड़सठ बाघ हैं, इकतीस सौ सड़सठ बाघ हैं। कौन सा राज्य भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इंक्यूबेशन सेंटर स्थापित करेगा? तो केरल राज्य स्थापित करेगा। अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप कार्यकारी अधिकारी कौन बनी है? तो निशा बिस्वाल बनी है। भारतीय सेना ने कहाँ अमृत सरोवर का उद्घाटन किया है? तो भारतीय सेना के द्वारा जो है अरुणाचल प्रदेश में अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया है। 1 अगस्त 2023 को केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कहाँ जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है? तो गुजरात के गांधीनगर में किया गया है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने किस राज्य के नए विधानसभा भवन का उद्घाटन किया है? तो असम के नए विधानसभा भवन का उद्घाटन लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला के द्वारा किया गया है।
एक अगस्त 2023 को बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? तो मैक्स वर्स्टप्पन के द्वारा जीता गया है। किसे लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो पीएम नरेंद्र मोदी को, पीएम नरेंद्र मोदी को लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किस देश के क्रिकेटर मोइन अली ने संन्यास की घोषणा की है? तो इंग्लैंड के क्रिकेटर मोइन अली ने जो है संन्यास की घोषणा की है। किस भारतीय मूल की लेखिका का पहला उपन्यास जिसका नाम है वेस्टरलेन बुकर प्राइज 2023 के विजेता लिस्ट में शामिल हुआ है? तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है चेतना मारू। इसरो ने किस देश के साथ सैटेलाइट को P S L V C छप्पन रॉकेट से लॉन्च किया है? तो सिंगापुर के साथ सैटेलाइट को जो है P S L V C छप्पन रॉकेट से लॉन्च किया गया है इसरो के द्वारा। जलेसर धातु शिल्प को जीआई टैग मिला है, यह किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में है। किसने पूर्वी नौसेना कमान के चीफ ऑफ स्टाफ का पदभार संभाला है? तो समीर सक्सेना के द्वारा संभाला गया है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत किस राज्य में संतावन रेलवे स्टेशन को अपग्रेड किया जाएगा? तो उड़ीसा में संतावन स्टेशनों को अपग्रेड किया जाएगा अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत। आयरलैंड दौरे के लिए किसे भारतीय टी ट्वेंटी टीम का कप्तान बनाया गया है? तो जसप्रीत बुमराह को बनाया गया था। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप लॉन्च किया है? तो असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा के द्वारा जो है अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप को लॉन्च किया गया है। किस राज्य की विधानसभा ने प्रतियोगी परीक्षाओं में नकल रोकने के लिए विधेयक पारित किया है? तो झारखंड राज्य सरकार के द्वारा पास किया गया है। ठीक है, ये झारखंड विधानसभा में पास किया गया है। सांस्कृतिक महोत्सव यादी पेरुक्कू कहाँ मनाया गया है? तो तमिलनाडु राज्य में मनाया गया है। आदि पेरुक्कू तमिलनाडु राज्य में मनाया गया है। ज्यूरिख फिल्म फेस्टिवल में गोल्डन आई अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो डायने क्रूगर को सम्मानित किया गया है। जो डायने क्रूगर हैं इनके बारे में याद रखिएगा कि जर्मनी की एक्ट्रेस हैं।
4 अगस्त 2023 को जारी एफ I D E ranking में भारत के सर्वोच्च शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो डी गुकेश बने हैं, डी गुकेश बने हैं। किस राज्य की कैबिनेट ने 19 नए जिलों और 3 नए संभागों के गठन को मंजूरी दी है? तो राजस्थान राज्य के कैबिनेट ने दी है। किस देश के क्रिकेटर एलेक्स हेल्स ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो इंग्लैंड के एलेक्स हेल्स ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। किस राज्य की विधानसभा ने विश्वविद्यालय कानून संशोधन 2023 पारित किया है? तो पश्चिम बंगाल राज्य की विधानसभा ने पारित किया है। देश भर में बाल देखभाल संस्थाओं की निगरानी के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो मासी पोर्टल लॉन्च किया गया है। देश भर में जो है बाल देखभाल संस्थाओं की निगरानी के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो मासी पोर्टल लॉन्च किया गया है। फॉर्चून ग्लोबल 500 सूची में कौन शीर्ष कौन शीर्ष पर रहा है? तो बालमार्ट आपके शीर्ष पर रहा है। किस देश के फुटबॉलर जियान लुइगी बुफोन ने संन्यास लिया है? तो इटली के जियान लुइगी बुफोन ने संन्यास लिया है। इनका संबंध फुटबॉल से है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा प्रतिष्ठित स्थल संग्रहालय की आधारशिला रखी है? तो तमिलनाडु राज्य में। किसे I double F M में international film festival of India में डाइवर्सिटी इन सिनेमा अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है मृणाल ठाकुर को। किस लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने गोल्ड योजना शुरू की है? तो ये शुरू किया गया है India first life insurance company के द्वारा। गूगल ने किस देश के ट्रांसजेंडर साइकिलिस्ट बिली ब्रुइन की 109वीं जयंती मनाई है? तो बेल्जियम की। किस राज्य में गैंडे के संरक्षण के लिए राइनो टास्क फोर्स गठित किया जाएगा? तो बिहार में गठित किया जाएगा। ट्रेकोमा को खत्म करने के लिए W H O World Health Organization द्वारा मान्यता प्राप्त अठारहवां देश कौन सा बना है? तो इराक बना है। कौन भारतीय सबसे कम उम्र में तीरंदाजी में विश्व चैंपियन बनी है, उनका नाम क्या है? तो आदिति स्वामी उनका नाम है। किस राज्य सरकार ने एक जिला एक उत्पाद योजना लागू की है? तो गुजरात राज्य सरकार ने एक जिला एक उत्पाद योजना लागू की है।
किस राज्य सरकार ने हस्तशिल्प एवं हथकरघा निगम का नाम बदलकर हिमक्राफ्ट रखा है? तो ये रखा गया है हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। किसे ग्लोबल लीडर अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? तो जयेश सैनी को। किसे तटरक्षक बल के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यस परमेश को। भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा एशियाई खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों पर बनाई गई शॉर्ट फिल्म का नाम क्या है? तो हल्ला बोल शॉर्ट फिल्म का नाम है। 9 अगस्त 2023 को वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो भारत आपके शीर्ष पर रहा है। आर्चरी तीरंदाजी को बोला जाता है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में अर्धशतक लगाने वाले दूसरे सबसे युवा भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो तिलक वर्मा बने हैं। कहाँ के जीवाश्मों में पौधे खाने वाले डायनासोर की एक नई प्रजाति मिली है? तो राजस्थान के जैसलमेर में। प्रधानमंत्री जनधन योजना के लाभार्थियों की लाभार्थियों की संख्या में कौन सा राज्य आपके शीर्ष पर है? तो बिहार राज्य आपके शीर्ष पर है प्रधानमंत्री जनधन योजना के लाभार्थियों की संख्या में। उस संख्या कितनी है? तो चौरासी लाख नवासी हजार दो सौ इकतीस है। नेक्स्ट है कि कौन सी फाइनेंस बैंक चौबीसों घंटा सातों दिन वीडियो बैंक वीडियो बैंकिंग सेवा प्रदान करेगी? तो A U small finance bank आपके प्रदान करेगी। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारतीय दल का नेतृत्व कौन करेंगे? तो नीरज चोपड़ा करेंगे। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में नीरज चोपड़ा के द्वारा जो है इसमें स्वर्ण पदक जीता गया है, ठीक है, स्वर्ण पदक जीता गया है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो आपको याद रखना है कि इसका आयोजन जो है ये आपके किया गया था हंगरी के बुडापेस्ट में, ठीक है, हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजन किया गया था। किस राज्य के रजौली चिकनी वुड क्राफ्ट तथा मुस्क बुदजी चावल को जीआई टैग मिला है? तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश को। L O C line of actual control के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन जम्मू कश्मीर के किस जिले में किया गया है? तो जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। किसने चंद्रमा के लिए लूना 25 मिशन प्रक्षेपित किया है? तो रूस के द्वारा प्रक्षेपित किया गया है। और आपको ध्यान रखना है कि जो लूना 25 है ये आपके क्रैश लैंड हो चुका है चांद पर।
जारी रिपोर्ट के अनुसार किस देश की राजधानी दुनिया के सबसे प्रदूषित राजधानी बन गई है? तो इंडोनेशिया की राजधानी जो है दुनिया के सबसे प्रदूषित राजधानी बन गई है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो इंडोनेशिया है इसकी राजधानी कहाँ पर है? तो जाकर्ता है। और इंडोनेशिया की नई राजधानी कहाँ पर बन रहा है? तो नुसंतारा में बन रहा है, ठीक है, नुसंतारा में न्यू राजधानी बन रहा है, इसे ध्यान से याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि किसे यूके संसद द्वारा अशक्त महिला आइकॉन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है मायरा ग्रोबर को। किस पेमेंट बैंक ने भारत का पहला eco friendly debit card launch किया है? तो एयरटेल पेमेंट बैंक ने लॉन्च किया है। इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2023 कहाँ शुरू हुआ है? तो बेंगलुरु में शुरू हुआ है। बेंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है। आई रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा कैंसर के मामले कहाँ पाए गए हैं? तो उत्तर प्रदेश राज्य में पाए गए हैं सबसे अधिक कैंसर के मामले। कहाँ कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क शुरू किया गया है? तो हैदराबाद में शुरू किया गया है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सौर मिशन शुरू किया है? तो मेघालय राज्य सरकार ने जो है मुख्यमंत्री सौर मिशन शुरू किया है। किस राज्य की कैबिनेट ने किसान कल्याण योजना के तहत किसानों के लिए छः हज़ार रुपये की मंजूरी दी है? तो मध्य प्रदेश राज्य की कैबिनेट के द्वारा मंजूरी दिया गया है। भारत ने कब तक प्राकृतिक गैस हिस्सेदारी को तीन गुना बढ़ाकर पंद्रह परसेंट करने का लक्ष्य रखा है? तो 2030 तक। इसे दोबारा देखेगा, भारत जो है, भारत ने कब तक प्राकृतिक गैस हिस्सेदारी को तीन गुना बढ़ाकर पंद्रह परसेंट करने का लक्ष्य रखा है? तो 2030 तक रखा है। भारत के कितने और हवाई अड्डे पर डीजी यात्रा सुविधा शुरू की जाएगी? तो छः और हवाई अड्डे पर जो है डीजी यात्रा सुविधा शुरू की जाएगी। किसे life time achievement award R I C S मिला है? तो सुभाष रुनवाल को मिला है। सुभाष रुनवाल को मिला है। आरबीआई ने यूपीआई लाइट के लिए प्रतिदिन लेन देन सीमा को बढ़ाकर कितने रुपये कर दिया है? तो पाँच सौ रुपये कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार विरोधी मंत्री स्तरीय बैठक को संबोधित किया है? तो कोलकाता में संबोधित किया है। किस देश ने चौथी बार एशियन चैंपियन ट्रॉफी जीता है? तो भारत के द्वारा जीता गया है।
चौथी बार जो है एशियन चैंपियन ट्रॉफी भारत के द्वारा जीता गया है। और आपको याद रखना है कि ये हॉकी का खेल था, ठीक है। किसे हराकर जीता है? तो मलेशिया को हराकर जीता है, ठीक है। ये पुरुषों वाला हॉकी था। उसके बाद नेक्स्ट है कि तेरहवें वार्षिक एंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड्स में tech startup of the year का अवार्ड किसे दिया गया है? तो जियो हेप्टिक को दिया गया है, जियो हेप्टिक को दिया गया है। किसे चौथी बार दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर घोषित किया गया है? तो वियना को घोषित किया गया है। किस देश की राजधानी है? तो ऑस्ट्रिया की राजधानी है, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया की राजधानी है, जो यूरोप में एक देश है ऑस्ट्रिया। नेक्स्ट पॉइंट है कि जारी एफ आई एच पुरुष हॉकी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो नीदरलैंड देश आपके शीर्ष पर रहा है। किसने गुजरात में ए हेल्प कार्यक्रम शुरू किया है? तो पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा शुरू किया गया है, जो पुरुषोत्तम रूपाला है केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री हैं। इस बार के स्वतंत्रता दिवस पर कितने पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? तो नौ सौ चौवन पुलिसकर्मियों को जो है नौ सौ चौवन पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। अनवर उल हक कक्कड़ किस देश के कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने हैं? तो पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने हैं। किसने पहला कैनेडियन ओपन खिताब जीता है? तो जन्निक सिनर के द्वारा जीता गया है, जन्निक सिनर के द्वारा जीता गया है। इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध इटली से है। युवा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो वाराणसी में आयोजित किया जाएगा, जो प्रधानमंत्री मोदी का संसदीय क्षेत्र है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पाँच करोड़ पौधे लगाने का अभियान शुरू किया है? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो है पाँच करोड़ पौधे लगाने का अभियान शुरू किया है। जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल कहाँ शुरू हुआ है? तो नई दिल्ली में शुरू हुआ है। एस बी आई की रिपोर्ट के अनुसार भारत कब तक तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा? तो दो हज़ार सत्ताईस तक, दो हज़ार सत्ताईस तक। दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था अभी कौन है? तो यूएसए है, दूसरा में चीन है, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार ने अपने सरकारी अस्पतालों में आईवीएफ ट्रीटमेंट फ्री किया है? तो गोवा राज्य सरकार ने अपने सरकारी अस्पतालों में in vitro fertilisation treatment free किया है, ठीक है।
केंद्र ने किसे एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो आर दुरई स्वामी को, वीवीआई पॉइंट है। केंद्र ने किसे जो है एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो आर दुरई स्वामी को। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना शुरू की है? तो राजस्थान के मुख्यमंत्री ने अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना शुरू की है। किसे जुलाई 2023 के लिए ICC player of the month नामित किया गया है? तो पुरुष में क्रिस वोक्स को, इनका संबंध इंग्लैंड से है, जबकि महिला में एस्ले गार्डनर को, इनका संबंध ऑस्ट्रेलिया से है। किस देश के क्रिकेटर स्टीवन फिन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है? तो इंग्लैंड के क्रिकेटर स्टीवन फिन ने। भारत में कहाँ पहली बार night street racing circuit launch किया गया है? तो चेन्नई में लॉन्च किया गया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अबुआ आवास योजना की घोषणा की है? तो झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अबुआ आवास योजना की घोषणा की है। भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र कहाँ खुलेगा? तो तमिलनाडु राज्य में खुलेगा। किसे हार्वर्ड विश्वविद्यालय का जॉर्ज लेडली पुरस्कार मिला है? तो राज चेट्टी को मिला है। किसने व्यसन मुक्त बंगाल अभियान शुरू किया है? तो द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा शुरू किया गया है। मादक पदार्थ मुक्त बंगाल अभियान का शुरुआत जो है द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा शुरू किया गया है, जो भारत की राष्ट्रपति हैं, जो भारत की राष्ट्रपति हैं। किस देश के ऑलराउंडर वानिंदु हसरंगा ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो आपके जो वानिंदु हसरंगा हैं इनका संबंध किस देश से है? तो श्रीलंका से इनका संबंध है। किस देश के प्रधानमंत्री यूनिवर्सल पेंशन योजना शुरू की है? तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने यूनिवर्सल पेंशन योजना शुरू की है। सेबी के पूर्वकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कमलेश वैष्णव तथा अमरजीत सिंह को नियुक्त किया गया है। डोप टेस्ट में फेल होने पर दूती चंद पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है? जो दूती चंद हैं, दूती चंद, इन पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है डोप टेस्ट में फेल होने पर? तो चार साल का प्रतिबंध लगाया गया है। हाल ही में जारी आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खिलाड़ी रैंकिंग 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो सूर्य कुमार यादव आपके शीर्ष पर रहे हैं।
कौन सी राज्य सरकार भूजल संरक्षण के लिए चेक डैम बनाएगी? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार भूजल संरक्षण के लिए चेक डैम बनाएगी। भारत के पहले थ्री डी मुद्रित डाकघर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो बेंगलुरु में किया गया है। किस देश में कोरोना के नए वेरिएंट ई जी फाइव वेरिएंट का पहला मामला सामने आया है? तो कुवैत में सामने आया है, इसे ध्यान से याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारतीय मूल के थर्मन सनमुगरत्नम ने किस देश के राष्ट्रपति चुनाव के लिए अर्हता प्राप्त की है? तो सिंगापुर के राष्ट्रपति चुनाव के लिए अर्हता प्राप्त की है, जिनका नाम क्या है? तो सनमुग, सनमुग रत्नम, क्या है? सनमुग रत्नम उनका नाम है, थर्मन सनमुग रत्नम। नेक्स्ट है कि आरबीआई ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो उद्गम पोर्टल लॉन्च किया है। इसे फिर से बोलते हैं, आरबीआई ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो उद्गम पोर्टल लॉन्च किया गया है। किस राज्य सरकार ने प्रवासी श्रमिकों को पंजीकृत करने के लिए अतिथि पोर्टल लॉन्च किया है? तो केरल राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। प्रिया मलिक ने अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। रिलायंस जियो ने किस देश को high speed optical fibre cable से जोड़ने संबंधी कार्य पूरा किया है? तो मालदीव को। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रतन टाटा जी को महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो आपको याद रखना है कि महाराष्ट्र सरकार के द्वारा जो है रतन टाटा को महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न पुरस्कार से उद्योग रत्न पुरस्कार आपके प्रदान किया गया है रतन टाटा जी को। ठीक है, किसके द्वारा प्रदान किया गया है? तो महाराष्ट्र सरकार के द्वारा प्रदान किया गया है। सिंपल याद रखिएगा कि जो महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न पुरस्कार है किसे दिया गया है? तो रतन टाटा को दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट है कि लगातार अंडर ट्वेंटी विश्व खिताब जीतने वाली पहली भारतीय पहलवान कौन बनी है? तो अंतिम पंघाल बनी है। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना केंद्र ने नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो समुद्र ऐप लॉन्च किया है। किस राज्य को प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य को।
मैटी केले को जीआई टैग मिला है? तो कन्याकुमारी कन्याकुमारी को जो है मैटी केले के लिए जीआई टैग मिला है। कहाँ का tulip garden world book of records में शामिल हुआ है? तो श्रीनगर का ट्यूलिप गार्डन जो है, tulip garden world book of records में आपके शामिल हुआ है। कौन सी राज्य सरकार जन्माष्टमी पर प्रो गोविंदा प्रतियोगिता आयोजित करेगी? तो महाराष्ट्र राज्य सरकार। महिला फीफा विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो स्पेन के द्वारा जीता गया है, स्पेन के द्वारा जीता गया है। इंपॉर्टेंट है। भारत की अनाहत सिंह ने एशियाई जूनियर स्क्वैश में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। कौन सा हवाई अड्डा डीजी यात्रा पाने वाला पूर्वोत्तर का पहला हवाई अड्डा बना है? तो गुवाहाटी एयरपोर्ट बना है, गुवाहाटी एयरपोर्ट बना है। किस क्रिकेटर को चुनाव आयोग के द्वारा नेशनल आइकॉन के रूप में नामित किया गया है? तो सचिन तेंदुलकर को नामित किया गया है। किसे C S R Times life time achievement award से सम्मानित किया गया है? तो सालू जिंदल को सम्मानित किया गया है। किस देश के राष्ट्रपति ने जो है विश्वम्भर श्रेष्ठ को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है? तो नेपाल के राष्ट्रपति ने जो है विश्वम्भर श्रेष्ठ को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। नौसैनिक अभ्यास मालाबार का सत्ताईसवां संस्करण कहाँ संपन्न हुआ है? तो ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ है। मालाबार में कितने देश हैं? तो चार कंट्री हैं, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए। कौन सा राज्य सरकार राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को ख़त्म करके नई शिक्षा नीति बनाएगी? तो कर्नाटक सरकार जो है, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है, इसे समाप्त करके नई शिक्षा नीति बनाएगी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला भारत कौन सा नंबर का देश बना है? तो चौथा देश बन गया है। साथ ही आपको याद रखना है कि साउथ पोल पर उतरने वाला पहला देश बन गया है। कब उतरा था? तो 23 अप्रैल को चंद्रमा के साउथ पोल पर chandrayan 3 भारत का उतरा था। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि पहला देश कौन है चांद पर उतरने वाला? तो पहला यूएसए, दूसरा रूस, तीसरा चीन, चौथा आपके भारत है। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो अस्मिता महिला लीग रखा गया है, अस्मिता महिला लीग रखा गया है। विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भारत ने पहली बार कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है।
एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव बने हैं। वीवीआई पॉइंट है, मार्क कर लीजिएगा। किसने सर्वश्रेष्ठ मूल कहानी का पुरस्कार जीता है? तो सिहान शौकत ने। 23 अगस्त 2023 को जो है किसने सर्वश्रेष्ठ मूल कहानी का पुरस्कार जीता है? तो सिहान शौकत ने जीता है। भारतीय तटरक्षक बल ने किस देश के तटरक्षक बल के साथ समझौता ज्ञापन पर सिग्नेचर किया है? तो फिलीपींस के। किस राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है। दुनिया की नई सबसे ऊंची मोटर योग सड़क का निर्माण कहाँ हुआ है? तो लद्दाख में हुआ है। यूरोप में निर्बाध यात्रा करने के लिए एक्सेस रेल के साथ साझेदारी की है, तो किसके द्वारा किया गया है? तो एयर इंडिया के द्वारा किया गया है। कितने देशों को ब्रिक्स में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है? तो छः देशों को जो है ब्रिक्स में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है? तो मध्य प्रदेश राज्य में किया गया है। पोषण जागरूकता सूचकांक 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो पंजाब शीर्ष पर रहा है। ई गवर्नेंस पर 26वां राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो इंदौर में शुरू हुआ है, जो मध्य प्रदेश में स्थित है। जारी स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इंदौर शीर्ष पर रहा है। भारतीय निशानेबाज अमनप्रीत सिंह ने पुरुषों की 25 मीटर स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। प्रधानमंत्री मोदी को किस देश के राष्ट्रपति ने the Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया है? तो ग्रीस के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री मोदी को the Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया गया है। किस राज्य सरकार ने प्लास्टिक की पानी की बोतलों पर प्रतिबंध लगाने के लिए अधिसूचना जारी किया है? तो असम राज्य सरकार के द्वारा जारी किया गया है। किस राज्य सरकार ने लक्की बिल ऐप लॉन्च किया है? तो केरल राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। किसने फेड विश्व कप 2023 का फाइनल जीता है? तो मैग्नस कार्लसन के द्वारा जीता गया है। मैग्नस कार्लसन के द्वारा जीता है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने श्री हनुमान लोक का उद्घाटन किया है? तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने श्री हनुमान लोक का उद्घाटन किया है।
सूचना अनुसार कौन सा देश प्राकृतिक गैस उत्पादन में 60% की वृद्धि करेगा? तो इजराइल करेगा। किस राज्य की कैबिनेट ने 18 अटल आवासीय स्कूल को मंजूरी दी है? तो उत्तर प्रदेश राज्य की कैबिनेट ने जो है 18 अटल आवासीय स्कूल को मंजूरी दी है। किस देश में वैगनर प्रमुख एवगेन प्रिगोजिन का निधन हुआ है? तो रूस में हो गया है एक एरोप्लेन क्रैश में, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्कूलों के लिए विस्तारित नाश्ता योजना शुरू की है? तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने स्कूलों के लिए विस्तारित नाश्ता योजना शुरू की है। ध्यान से याद रखिएगा। जो वैगनर ग्रुप है एक प्राइवेट सैनिक ग्रुप है। रूस का मिनिन विश्वविद्यालय भारत में कहाँ अपना अध्ययन केंद्र स्थापित करेगा? तो चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी में स्थापित करेगा। किस राज्य की कैबिनेट ने चार नए जिलों बनाने का फैसला किया है? तो असम की कैबिनेट ने जो है चार नए जिले बनाने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में अज्ञात सैनिकों की कब्र पर श्रद्धांजलि अर्पित की है? तो ग्रीस देश में जो है अज्ञात सैनिकों की कब्र पर श्रद्धांजलि अर्पित की है प्रधानमंत्री मोदी ने। किस देश ने दृष्टिबाधित लोगों को निशानेबाजी करने के लिए उपकरण विकसित किया है? तो जर्मनी ने विकसित किया है। किस देश ने जो है दृष्टिबाधित लोगों को निशानेबाजी करने के लिए उपकरण विकसित, विकसित किया है? तो जर्मनी के द्वारा विकसित किया गया है। 69 में राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को मिला है? तो रॉकेटरी को मिला है। चीन और किस देश ने सीमा के परिसीमन पर पहली बैठक की है? तो भूटान ने की है। भूटान और चीन ने सीमा के परिसीमन पर जो है पहली बैठक की है। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार, ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। भूटान बात पहले चीन से नहीं करता था, भारत करता था, लेकिन अब जो है भूटान डायरेक्ट बात कर रहा है चीन से, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद है कि जारी रिपोर्ट के अनुसार पिछले 30 वर्षों में भारत में कितने प्रतिशत पक्षी प्रजातियों की पक्षी प्रजातियों में कमी आई है? तो 60% आपके पक्षी जो प्रजाति हैं उनमें आपकी कमी आया है पिछले 30 वर्षों में। नेक्स्ट है कि इन्फोसिस ने किस महिला टेनिस खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ईगा स्वेटेक को बनाया है।
किसने अपनी आत्मकथा pitch side my life in Indian cricket लिखी है? तो अमृत माथुर के द्वारा लिखा गया है। भारतीय सेना और बीआरओ ने किस राज्य के अंजा जिले में बेली ब्रिज का उद्घाटन किया है? तो अरुणाचल प्रदेश के अंजा जिले में जो है बे, बेली ब्रिज का उद्घाटन किया है भारतीय सेना और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। सूचना अनुसार इसरो किस देश की स्पेस एजेंसी की मदद से अगला चांद मिशन पूरा करेगा? तो जापान की मदद से। किसने social entrepreneur of the year का पुरस्कार जीता है? तो सचिन बजाज ने जीता है। एच ए एल ने नागरिक उड्डयन क्षेत्र में व्यावसायिक अवसर तलाशने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो हेबस एरोटेक इंडिया के साथ में साझेदारी की है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किसकी स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया है? तो ये जारी किया गया है दादी प्रकाश मणि के, ठीक है, दादी प्रकाश मणि की स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया गया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। किसे 2022 का सर्वश्रेष्ठ नेशनल स्मार्ट सिटी अवार्ड मिला है? तो इंदौर को मिला है। एच एस प्रणय ने विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। 30 अगस्त 2023 को किस स्पेस एजेंसी ने क्रू सात मिशन को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में प्रक्षेपित किया है? तो नासा के द्वारा प्रक्षेपित किया गया है। भारतीय तटरक्षक ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के तटरक्षक के साथ समझौता किया है? तो फिलीपींस के तटरक्षक के साथ में समझौता किया है। ये क्वेश्चन आपके अगस्त में रिपीट हो गया है। नेक्स्ट है कि किस देश ने भारत से सात आवश्यक वस्तुओं की सुरक्षित आपूर्ति की मांग की है? तो बांग्लादेश के द्वारा मांग किया गया है। तो अगस्त महीने का जितना भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर था सारे को कवर कर लिया गया है। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। Thank you.